नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके इपने प्लेटपॉम परिक्षा प्लस पर टीम की यूर्श है मैं रमन मिश्रा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ जैसा की मालूम है टीम की द्वारा यसाई और एसाई की जो आपकी बैकेंसी आने वाली है विग्यप्ती आने वाली है उसके सब्बद में एक निसुल बैच चलाया गया है उसी के सब्बद में, क्लासेश के सब्बद में आप सभी के सामने मैं मुखातिब हूँ और जितनी भी सब्जेक्ट्स हैं जो आपकी बहुत स्कोरिंग है अब बात आती है कि हर एक चीजे जैसे हम आपको इसका निशुल जो बैच उपलब्द गरार है इसमें क्या-क्या चीजे होंगी, पूरी क्लासेश होंगी, सभी की आपको नोट्स मिलेगी, क्विजज मिलेंगे डेली बेसिस पर प्रैक्टिस सेट अलग से मिलेंगे, संपूर्ण माटेरियल मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा, सारी चीजे मिलनी है आपको एकदम केंदरित होकर के टीम के साथ लगे रहना है, कहीं से भी कोई संकोच न करिए क्योंकि हम एक धे परकारी करते हों और वो धे है कि अगर हम आपका समय ले रहे हैं तो उस समय का आपको लाब मिलना चाहिए, क्योंकि जीवन में समय की महत्तोता बहुत ज़ादा है अगर आज जैसी आपकी उम्र है, उस अनुसार जैसी वेकेंसी मिल गई है, बहुत अच्छा मौका है साड़ी छे सुपत पिछली बार थे, इस बार लगबग बारा सुपत के करीब है मनलब अपने आप में बहुत बड़ी फिर से ही इसकी उपयोगता है, समय की मांग है आपका मन हो या ना हो, लेकिन पूरी तरीके से कंसंटेट करो, हम आपके साथ है जहां पर मांग दर्शन चाहिए, वहाँ टीम आपको आगे हमेशा खड़ी मिलेगी बस भया हमारा जो दाइतो है हम पूरी इमानदारी से निभाएंगे और एक तो बात आप एकदम दिमाग में बिठा लीजिए कि टीम आपकी सफलता के लिए पूर रूप से प्रतिबद्ध है हमने अगर कहा है तो हम पूरी तरीके से आपकी नईया पार लगाएंगे उसमें कोई भी मन में संकोच मतलाना डेली बेसिस पर लगबख चार से पांच क्लासेज आपके लिए हम उपलब्द करवाएंगे निश्यत अंत्रायल पर उसकी नोर्स होगी उसके क्वेजिस होंगे सब कुछ बहुत अच्छे मैनेजबे में चलना है सभी के सभी जितनी क्लासेज आपकी चार से पांच होंगी सब कुछ आपके लिए नहिसुल करे दूसरी बार ये सारे जो वीडियोज होते हैं जो नहिसुल के वीडियोज हैं इनको आप अपने दोस्तों को भी सेयर करते रहें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो आपके हितासी हैं वो भी इसका फाइदा उठा सके और एक अच्छे ठीक कॉंटेटर की तरीके से एक अच्छे सधे साधक की भाधी मैदान में उतरिये क्योंकि तैयारी जब पहले से की जाती है तो सफलता तभी मिलती है कोई ऐसा मोलमंत्र दुनिया में नहीं कोई ऐसा आचारी दुनिया में नहीं कोई ऐसा गुरू दुनिया में नहीं कोई ऐसा संस्थान दुनिया में नहीं कि परिक्षा से दस दिन पहले आपको पूरी बूटी पिला दे और आपको यह सेलेक्शन करवा दे हम जिन चीजों पर कोशिस कर रहे हैं सारे बिसे बहुत बिधवट ढंग से जितनी गहराई होनी चाहिए टीसीएस का पैटर्न होना चाहिए जितनी परिक्षाएं करवाता उस अनुरूप क्या बिसे से कैसे सवाल पूशता सब पर काम करते हैं टीम परिक्षा प्लस टीसीएस के पैटर्न को लेकर राज सरकार के जितनी परिक्षाएं होती हैं उसमें अपने आप में वेस्ट है हम उस सभी पर खारे उतरे हैं ठीक है उन्हीं पर हम आगे कारी करेंगे जितनी भी क्लासेश हैं बहुत ही अनववी सिशकों के द्वारा वो यहां उपलब्द करवाई जाएगी ठीक है इंस्टिट्यूट हमारा इससे पहले भी चलता है लखनों से सारी चीजे प्रसारित होती हैं हम लोग ऑनलाइन परिक्षा प्लस प्लेटों के जरीए आपसे जुड़े हैं टेलिग्राम चैनल वगएरा सब कुछ कर लीजिए यह जो प्लस है आपका यह 10 प्लस के इंतरगत आपका नहिसुल्ख है टीम ने एक प्राउधान किया था इधर लोग डाउन में कि जितनी भी आपकी परिक्षाएं इधर आएंगी उन सभी के लिए हम आपको नहिसुल्ख बैस देंगे और हमारा जुद्धे है यह 10 प्लस यह जो है यह ओफिस जॉब है वो सिविल पोलिस है मनलब लोगों के बीच में थाने पर पोस्टिंग हर एक चीज़े करना यह आपको एक तरीके से पुलिस के मुख्याले पर या आदर जगह उपर जहां मेन मेन ब्रंच मनलब थाने है वहाँ पर कोतवाली वगरा में पोड़ी सी एक चीज़ करनी है भीया ठीक कि अगर आपको हर एक क्लासेज की ठीक है नोट्स चाहिए जितना पढ़ाया जा रहा है यह कंपलसरी नहीं है टीम के द्वारा कोई दबाव नहीं है कि आप नोट्स लीजिए ही लीजिए ठीक है लेकिन हमारे तरप से थोड़ा स प्रावधान है कि अगर आप नोट्स हमारे डेली बेसिस पर चाहते हैं कोईजिए चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा तीन महिने के लिए 499 का सब्सक्रिप्शन प्लान लेना होगा तीन महिने यानी 1.500 रुपे महिना यतना भी महिना नहीं है यह एक सहायता आपसे लिजा रहे है ताकि आप कंसंट्रेट होकर चीजों को पढ़िए पीडियाप दें उसको पढ़िए कोईज़ दें उसको अटेम्ट करिए ठीक है और थोड़ा बहुत जो टीम का ऐसा तो है नहीं कि हमीं टाइप कर लेंगे हमीं सब कुछ नोट्स बना लेंगे हमीं बड़ी चीज़े नहीं है और यह कोई दबाओ नहीं है हम जितना पढ़ाते हैं अगर अपनी हिसाब से नोट्स बनाते हैं उससे बाहर कुछ नहीं होगा ऐसा कुछ नहीं है कि हम आपको अलग से कोई बैस पढ़ाएंगे ठीक है जो लोग पेड होंगे सभी के लिए आपक चार से पांच क्लासे डेली बेसिस पर होंगे वीडियो क्लासे सारी के सारी गोडवत्ता आपने आप में एकदम आप यह मानिए कि इससे बाहर कुछ नहीं होगा जितनी सब्जेक्ट होंगे इससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला है बस आप इमानदारी के साथ जुड़िए और केंद्रित होकर जुड़िए ये नहीं कि अच्छा फ्री क्लासे चले ही तो चलो आयरे पढ़ लेते हैं कभी देख लेगी नहीं जब तक नियमेत नहीं आओगे वहिया तब तक सफलता कोई भी दिलवा नहीं सकता है हम आपको मार्क दिखाएंगे आपके लिए ये बताएंगे कि ये सनक से जाओगे तो सफलता मिलती है किस विसे में कितने डीटेल तक पढ़ना चाहिए किन चीजों को छोड़ना चाहिए दिमाग की अपनी भंडारन की एक शमता है उसमें ऐसी नहीं कि उल जलूल चीजे अब पता चलता है उसको सारी चीजे रेसाइकल बिन में डालनी है कूडे में डालनी है आपने सही फाइल जो डाली वो भी उठाक उसने डाल दिया अब तो बहाचोपन इसलिए एक गुरू की आवास सकता होती है जीमन के हर शेत्र में और यहाँ पर जो है वहाँ पर टीम आप में mcq basis पर classes देंगे live classes रहेंगी वो भी और उसके PDF होगी notes होगी सब कुछ होगा सारी चीज़ होगी बहुत manage way में तो चलिए बढ़ते हैं कोई भी आपको दिक्कत होती है यह तीन नंबर दिये हैं इन पर call करिये वाट्स जो है कुछ भी ठीक है 24 इंटो 7 आप call कर सकत जानकरी ले सकते कि सब कैसे क्या करना है पूरी चीज़ तो बढ़ते हैं आज देखे भी या सलेबस मैंने पहले ही बता दिया है मैं आपके समने हिंदी व्याकरण की class जो है प्रारम कर रहा हूँ आज और हिंदी इसमें जो प्रशन आपके आएंगे वो 25 प्रशन होंगे इ 35% हर एक बिसे से होगा और overall 50% होना चाहिए ठीक है 50% सभी पूरे प्रशन पत्र को मिला कर आना चाहिए और 35% हर एक बिसे में होना चाहिए निगेटिव मार्किंग का प्राउधान होगा तो अब हमें बहुत बजते हुए चुकि अगर ऐसा होता है तो जो बच्चे पढ़ करवाती है TCS आपके UPCC की परिच्चा करवाती है राजी सरकार की ठीक है और railway की परिच्चा करवाती है और SEC की परिच्चा करवाती है तो जो UMCQ classes होंगी ये सब इतनी आपकी special classes दी जाएंगे TCS के pattern पर कि सब कुछ आपको लगेगा बहुत बढ़ियां चलता है तो चलिए ह पर टीम आपको रंडीत बताएगी हर एक चीज़े हम सबसे best solution आपको देंगे लेकिन हर एक शात्र की सभी की अपनी अलग रंडीत होती है अगर आपको लगता है कि नहीं मेरी रंडीत बहुत अच्छी है वेस्ट है follow करिए कोई दिक्कर नहीं है इमानदारी से रहिए हम आ कुछ चीज़े जो अनभाव के बेस्ट पर हैं वो चीज़े हम आपको बताएंगे उससे आपका लाब होगा ये निश्चन तरहीं तो बढ़ते हैं 25 question हिंदी का आता है प्रियास ये रहेगा जितना पढ़ाऊंगा इससे बाहर कोई question नहीं जाएगा अभी classes करवा रहा पर हूँगा उससे बाहर कुछ नहीं होगा तो हिंदी में 25 प्रश्ण है 25 प्रश्ण में आप सारे लोग जानते हैं कि इसका जो आपका syllabus है पाटकरम है हिंदी का हिंदी के पाटकरम में मैंने इससे पहले वाले वीडियो में परशर्शा की है जो आपका पुराना पाटकरम पाटकरम वहीं रहेगा कोई बल्लाव नहीं होगा जो 18 में आपका पिपर हुआ है 16 की वेकेंसी थी दिसंबर की ठीक पाटकरम में कोई बल्लाव नहीं होगा बस इसमें जो प्रावधान है नेगेटिव मार्किंग के और ओबराल परसंटेज के उसी में बल्लाव होना है उ पचीस आपके प्रशनाएंगे 50 नंबर का ठीक है दूसरा जो मेरा होगा आपको GS में मैं पॉलिटी ठीक है ये पूरा का पूरा कवर होगा इसमें भी आपका GS आप से 50 क्वेशन है उसमें इसका रूल जैसे होगा 5-6 क्वेशन वो पूरा का पूरा रहेगा ठीक है मोल क्लासेज होंगी इस पर इस परिक्षा के लिए क्योंकि आपने देखा है कि कंप्यूटर से रिलेटेड मलग आईटी से ज़्यादा आपका पूस्ता है तो उन सब की क्लासेज अलग से होंगी वो रहेगी तो पूरी की पूरी चीज़ें एकदम बहुत अच्छे से लगे र पर परिशर्चा कर रहे थे हम स्लेवस पर परिशर्चा कर रहे थे देखो सबसे बड़ी बात बताओं मैं आपको अगर आप कंप्प्टीटर हैं तो एक बात को ध्यान देलो अगर सफल होना चाहते हो इस चीज़ को कभी रिलाइज करना जो मैं आपके सामने बोल ला हूँ एक तो ये चीज़ें कि कभी भी अगर आप सफल होना चाहरे तो सफलता तभी मिलेगी जब आपकी तयारी पहले से हो मैदान में उतरना है भाईया तो मैदान में आप पहुँच के फिर अपनी तलवार भी सोगे वहाँ तो पता चला कि सत्रुआया और गर्दन कट गई ठी सरीर वही बेजान पड़ा है और हम जब उपर पहुँचे तो सोच रहे ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए परिक्षा में जब हमारी हार हो जाती हम सफल परिक्षा में दो ही होता है युद्ध में दो ही होता या तो जए या तो पराज है ये युद्ध की भात इसको जो है आप करिए बस यहाँ हमें वैसी रंजिस नहीं रखनी है किसी से भी ठीक है हमारी रंजिस वैसी नहीं होनी चाहिए लेकिन जो दंखम होना चाहिए वो बहुत ही प्रबल होना चाहिए ठीक है एक रंडी जू होनी चाहिए आपको पता होना चाहिए कि कौन सा भाग है ठीक वो इला बताते हैं उस पर काम करो पहली चीज है अगर परिक्षा सफल करना चाहते हैं तो परिक्षा के पाटकरम को जानना सीको ये नहीं हिंदी आनी है तो हिंदी उठाए किसी किताब से बस सुरू से अंतर तक पढ़ डाले ये नहीं देखे कि पुराने प्रश्रपत्र में किस बरहक्तिसी पर भी कोई समस्या है हमेसा पूछे हम आपके साथ हैं देखे हिंदी का जो आपका partgram है इससे पहले भी मैंने बता है बस थोड़ी सी पर चेर्चा होगी उसके बाद मैं आगे बढ़ूँगा हिंदी में देखे आपके हिंदी में ब्याकरण आपसे पूसता है जिसमें आपका वर्ण होता है, ठीक है, वर्ण के बाद वर्ण माला होती है, वर्ण माला में वर्णों का उचारण होता है, ठीक है, वर्णों का उचारण है, यह सब आपके syllabus में है, जो चीजे मैं पढ़ाऊंगा, और जितना पढ़ाऊंगा, इससे बाहर हिंदी नहीं हो सकत यह challenge है ठीक है अगली चीज क्या है उच्चारण के बाद वर्णों की संदी होगी ठीक है वर्णों की संदी होगी और संदी से जब आपके सब्द मिलने लगेंगे बहुत अच्छे से ये सारी चीजे पढ़नी है उसके बाद वर्तनी से सवाल आपसे पूछा जाता है ठीक तो सब्द मिलेंगे तो वर्तनी होगी ये आपके वर्णमाला से हो गया दूसरा पॉइंट होता है सब्द से सब्द में भी आपके सब्द के चार जो विभेद होते हैं उत्पत्त के आधार पर प्रियोग के आधार पर रचना के आधार पर इन सभी के जो अपने चारशार करेंगे ठीक पूरी की पूरी चीज़ बहुत बिद्वत पढ़ाऊंगा मैं जितने डिटेल पढ़ाऊंगा उस क्लास को अटेल के लिए उसके बाद जब आप नोट्स मेरी पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि मैं फिर से लेक्षर को देख रहा हूं ठीक है मैं उतनी सहज भा बहुत डिटेल में आपको बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा ठीक है तीसरी बात जब हम आएंगे तो सब्द के बाद आपका वाकी बनता है वाकी में आपका जो है अर्थ के आधार पर और रचना के आधार पर वाकी में सुद्धी असुद्धी सुद्धी में खासकर पर इन सारे को बहुत धंग से यहां पढ़ाऊंगा आपको, उसके बाद फिर हम पढ़ेंगे किदर, इसके बाद हम बढ़ जाएंगे, आपके छंद की ओर, फिर हम पढ़ेंगे रस की ओर, ठीक है, रस के बाद आपके स्लेबस में अलंगार है, अलंगार के बाद आपके स्ले हम जिस भासा को पढ़ रहे इस भासा का इतिहास क्या है इस भासा में जो साहित्ती हैं उनका इतिहास क्या है तो इन दोनों से भी सवाल होते हैं रचनाओं से लगभग आपके तीन से चार प्रश्ण मैं कह सकता हूं कि जो पिछला पेपर रहा उसमें आया था मैंने करवाया ह isolation वहाँ देख सकते हूँ आप जाके तो चलिए अब हम बढ़ते हैं यह तो आपका पार्ट क्रम रहा पार्ट क्रम को दिमाग में भर लेना कि क्या चीज़े पढ़नी होती है अब ऐसा नहीं कि आप चुकि ट्रिपल यह जो TCS है TCS अलग-अलग जो परिच्छाएं करा रहा उसमें syllabus अलग-अलग है अब यहीं चीज़ जब आप लेकपाल में जाओगे लेकपाल में पूरी पढ़ाई है लगबग तीस क्लासिस पूरी पढ़ी हुई है 10 प्लस कूर्स के अंतरगर लेकपाल का जो कूर्स है उसमें उस तीस क्लासिसस में मैंने पूरी डिटेल में UPSSAC में अब उसमें क्या करता है UPSSAC में आपका UPSSAC में जो लेकपाल के पैटर्न पर होगा उसमें थोड़ी सी चीज़े आपकी बदल देता है ठीक है? थोड़ी सी चीजे क्या बदल देता है? कि वहाँ पर जैसे सब्द हो गया, तो सब्द में ब्याकरणी कोटिया इसके 9 पॉइंट अलग है, इनको वहाँ अलग कर देता है ब्याकरणी कोटियों को, इसके 9 पॉइंट आपके है, तो यह आपका अलग हो जाता है, दूस यसाई की परिक्षा है, राजी सरकार की है, लेकिन यहाँ पर आपके प्लस पॉइंट इंकल्यूड होते हैं, तो चली आप बढ़ते हैं किधर, आज मैं सुर्वात कर रहा हूँ, आपके सामने हिंदी की कच्छा हैं, बहुत कंसंट्रेट होकर सुनिएगा, पहली क्लास हैं तो इसमें कुछ चीजें जरूरी हैं मेरा आपसे डिसकस करना, तो उसके लिए आपको परिशान नहीं होना है, बहुत बिदवत हर एक चीजें चलनी है, चीजों को ध्यान से देखें, क्योंकि यहीं से आपका मार्ग में तैं करूंगा, उस मार्ग के अंसार आपको चलना ह और वो चीजें आपके लिए जरूरी हैं वैया, क्योंकि आप सभी जानते हो कि आप ऐसे नहीं है कि एकडम अचानक से तैयारी करने आए हो, जिन चीजों को मैं यहां पर बता रहा हूं, उन चीजों के आपके करणपलों में उससे पहले उन धनियों को आपने कही न कहीं हैं, देखो, हिंदी में सबसे पहले जब हम बात करते हैं, कि जो आपके पाटक्रम में दिया है और पढ़ाई कैसे करना है, क्योंकि 25 प्रशन में हमारा जो टार्गेट होगा, कि मैं आपको 25 में 25 सही करवाँ, ठीक है, वहीं चीजे तो होनी चाहिए, क्योंकि जो आसान से स लेबस हैं, वहां से हमारे प्रशन गलत नहीं होने चाहिए, नहीं तो अगर छोटी चीजों से प्रशन गलत हुए, तो आप तो पहले ही बाहर हो गए, जो आम बच्चा सही कर रहा, कॉम्प्टीशन में कठेन प्रशन गलत होते, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आशान प्रश रूप से है, यहां ब्याकरण से संबंदि जो आपके सवाल है, इसमें ब्याकरण में सबसे पहले इसकी जो परिवासा दी जाती है, वहां एक तरीके से देखा जाए, कि ब्याकरण के जो रचईता होते हैं, ब्याकरण को जो लिखने वाले हैं, वो क्या हैं, उनको ब्याकर आप से ठीक है क्या करें व्याकरण की उत्पत्ति होती है वहीं से कोई भी ऐसा संस्कृत का आपका एक तरीके से यह मानेंगे कि यहां पर हिंदी व्याकरण जो है इसकी रचना जो होई है उत्पत्ति जो होई है यह किस से होई है यह हिंदी व्याकरण या हिंदी यह संस्कृ से आईए क्योंकि जब आप भासा पढ़ना प्रारम करते हो तो भासा में सबसे पहली चीज आती है ठीक है कि जो आपकी भासा है भासा कोई भी भासा आपकी अलग अलग होती है भासा सबसे बड़ी जो है इकाई होती है इसमें मैं आपको कैसे पढ़ाऊंगा पहली चीज तो और उपवाकी से बड़ी इकाई बाकी की होती है, वाकी से बढ़ी इकाई आपकी भासा होती है, तो ये भासा का आपका क्रम चलता है, सबसे पहले वर्ण फिर अक्षर फिर सब्द फिर सब्द भेल फिर आपके पद फिर पदबंद फिर उपवाक की फिर वाक की फिर उसके बाद क्या उसके बाद भासा तो ये नीचे से उपर का क्रम चलता है भासा में और भासा जो हमारी हिंदी है जिसको हमें पढ़ना है ठीक भासा में जब हम देखते हैं तो भासा आप लिखकर भी बताते हो आप मौकिंग भी करते हो आप सारीरिक भी करते हो ठीक है तो भासाओं में प्रकार जो होता है वो तीन प्रकार होता है लेकिन मुख्य रूप से दो ही मानी जाती है लिखित और मौकिद ठीक है जो आपकी सार इन सब पर मैं बाद में भी प्रशर्चा करूंगा चुकि लास आपके पहली है तो बहुत सारी चीजिय आपको वह भी जाननी है जिनको आपको यहाँ केंद्रित होना है ब्रयाकरण के तीन अंग माने जाते हैं ब्रयाकरण में पहला जो आपका अंग होता है अंग को यहां विचार बोलते है यह पहला विचार होता है वन विचार ठीक है वन विचार के बाद दूसरा जो आपका विचार होता है वहाँ होता है शब्द विचार और तीसरा जो आपका होता है ठीक है यह शब्द विचार होता है और तीसरा जो होता है अंग यह कहलाता है आपका क्या यह कहलाता है वाग की विचार ठीक है तो हिंदी व्याकरण में तीन विचार होते हैं सब्द विचार वण्ड विचार शब्द विचार और आपके वाग की विचार या हिंदी व्याकरण के तीन अंग कहे जाते हैं अब बात आती है कि हिंदी व्याकरणा में जब तीन अंग हैं, तो रस, छंद, अलंकार ये भी हमें क्यों पढ़ने पढ़ते हैं। देखो, हिंदी व्याकरण के अंतरगत कभी भी छंद सास्त्र को नहीं रखा गया है, छंद सास्त्र यह चोथे अंग के तौर पर हम इसको जोड सकते हैं, कि हिंदी व्याकरण का एक अंग है आपका चोथा, जो छंद सास्त्र है, लेकिन जितनी चीज़े हमें पढ़नी तरीके से जो आपके संस्कित बयाकरण के हैं लोग वो इसको इसमें include नहीं करते ये आपका इससे बाहरी है तो छंद सास्त्र में हम छंद से संबंदी चीजों का अध्यन करते हैं इसमें हम पढ़ते हैं कि छंद सास्त्र में आपके सबसे पहले हम पढ़ेंगे रस क्या होगा रस के बाद फिर हम पढ़ेंगे अलंकार क्या होता है और अलंकार के बाद फिर हम पढ़ते हैं कि इसमें छंद क्या होते हैं तो रस, चंद और अलंगार ये तीन चीजे चंद सास्तर के अंतरगत आती हैं जो व्याकरण से अलग माला जाता हिंदी व्याकरण में सिर्फ वर्ण विचार, शब्द विचार और वाग की विचार तीन ही विचार आते हैं या इसके तीन अंग हैं जो चोथा अंग के तोर प का रस से संबंदित होगा सबसे पहला लिक्षर आपके रस से संबंदित है तो पहली हेडिंग अब आप डाल सकते हैं जितनी चीजे मैंने बताई है अगर आप जो भी है ठीजे मेमरी के लिए अपने वैसे मैं नोर्स दूंगा उसमें सब कुछ है लेकिन जब आप पढ़े हैं और आपको नोर्स बनानी है तो आप उसको shortcut में जैसे ठीक है आसू लिपिक की भासा होती है स्ट्योनेओं की भासा होती है जिसकी आप परिक्षा देने जा रहे हो तो उस क्रम में इस पूरी चीजों को आप अपने अनुसार क्या करते रहें अपने अनुसार इसको लिखते रहें बाद में डेटेल आप लिख सकते हैं नोर्स आप यहां से जितना बताता हूँ उसको भी देखकर बना सकते हो नोर्स के लिए समय बचाना चारे तो आप नोर्स क्या कर सकते हैं आप पेड़ भी इसको बोलते है, वाह बोलते है sentiments ठीक, कहते हैं नहीं यार बड़े सेंटी होगे, रस रस है क्या, रस का आर्थ है आनंद, ठीक है रस का आर्थ है, आनंद किसी काभ्वी को पढ़ने से सुनने से जो आपको आनंद की अनुभूती होती है, वहार रस है ठीक है? रस काब भी की आत्मा है, अगर काब भी है तो उसमें रस होगा और अगर रस नहीं है तो वह काब भी नहीं है क्योंकि अगर जीवन में भी रस नहीं है तो जीवन नीरस है और नीरस जीवन हमेशा कश्ट देता है, कश्टकारी होता है इसलिए रश की जो निस्पत्ति मानी जाती यहां हमारे अंदर मौजूद कुछ तत्व हैं वहां से ही इसकी निस्पत्ति होती है रस के लिए बहुत सारे ऐसी चीजे होती हैं कुछ सुनते हैं, कुछ पढ़ते हैं, कुछ देखते हैं उस अनुसार हमारे हिर्दय के अंदर कुछ अलग-अलग यहां से भाव प्रकट होते हैं और जैसा भाव प्रकट होए का वैसा ही मनह इस्थित हमारी बनती है और वैसे ही रस का संचार हमारे हिर्दय में होता है पता चलता है कि कोई ऐसा द्रिश्य देखे जो बड़ा भीवत्स है द्रिश्य में आपने देखा किसी का एक्षिडेंट हो गया सामने अचानक से आपके सामने किसी व्यक्तिकी मौत हो जाती आपने द्रिश्य को देखा आपके अंदर भाव जगा अस्थाई भाव और एक संचार होता है उस द्रिश्य को देखकर आलंबन का प्रभाव होता है आपके सामने है और आपके अंदर एकदम बड़ी भयानक सी चीजे बन जाती चेहरा बन गया सब कुछ ओड़ गया हाओ भाव आपके वहीं के वहीं रुग गये कदम वहीं रुग गये मतलब अब वहाँ पर आपका सरीर एक दूसरे भाव को प्रकट गर वहीं चीजे ऐसा द्रिश्य देखते हैं घर पहुँचे कोई घर में महमान आ गया बड़े दिनों के बाद आपने देखा उसे बादशीत हुई बड़ा आनंद महसूस हुआ ठीक ये वहीं चीजे हैं कि रश काब की आत्मा कही जाती है अगर रस नहीं है तो फिर वह काब भी नहीं है हलाकि रश में ऐसा भी नहीं है कि अपने अंदर अपने हिर्दे में इतने सारे अलग अलग रस हैं उनके अलग या इतने सारे भाव हैं जिन से हमें अलग अलग रसों के बारे में बहुत चीजें मालूम पड़ती कभी है चली तो रस क्या है रस में हमने बताया कि रस आपके काब बी की आत्मा कही जाती है इसमें बहुत प्रमुख-प्रमुख आचारी है उनके बारे में जो परिभाशाएं दी गई है उन सभी को हम पढ़ेंगे आचारी मममत के जनोंने क्या बोला आचारी पिंगल ने क्या कहा जिन्होंने चंद सास्तर की रचना की ठीक है चंद सास्तर मैंने बताया कि यह अलग विधान है अलग विधा है और इसकी रचना किसके लिए हुई है काब्वे में कुछ अनुसारण कुछ सुनने और कुछ जानने कुछ पढ़ने के बाद जो अन आनन्द की अनुभोती होती है वह रश है समझ गए ठीक तो आगे बढ़ते हैं इसमें एक एक चीजे जो चीजे हैं वह मैं आपको समझाता चल ला हूँ उसी चीज को आप समझे साहित्ति को पढ़ने सुनने या नाटिकादी को देखने से जो हमें अनुभोती प्राप्त होत एक चतुरा नारी करेके शिंगार ठीक है मेरे मन के द्वार वह घोसत जात हम हसत जात आरा अब यहाँ पर जैसे मैंने बोला तो आपके दिमाग में वो सीन चलने लगी वो चोटी वाला बाबा अब इसको सुनेने के बाद आपको आनन्द मिलेगा एक चतुरा नारी ठीक है अब यहाँ पर चीजे सुनेने के बाद आपको हसी आई आपके मन में कुछ ना कुछ तो संचार हुआ ठीक है और वहीं चीजे जब बिहारी का दोहाब मैं आपके सामने पढ़ूं कि भरे बवन में करत है नैनन हुसू बात अब यहाँ पर चीजे क्या है अब यहाँ पर ज उनकी आपस में बात नैनों के मादनें से हो रही है तो यह चीज़े यहाँ पर जो रास जगा वह रस और है और जो इसे पहले मैंने कविता बोली वह रस कुछ और है ठीक है? तो यह रसों की निस्पत किसा नुसारज होती है किसी बात को सुने, किसी बात को पढ़े या किसी बात को लिखते हैं फिर भी हसी आती है ठीक है? मैसेज टाइप कर रहे हो, बतिया रहे हो, तब भी हसते रहते हो वो भी तो रस है बात नहीं कर रहे हो फोन पर मैसेज कर रहे हो लिख रहे हो तब भी तो रस आया यहीं चीजे क्या है और अगर भोजन रस के बिना यदि नीरस है अवसद रस के बिना निशप्रान है तो सहित भी रस के बिना निरानंद है और जब तक आनंद न हो सानंद के साथ कोई न पढ़े तब तक बढ़िना तालमेल नहीं लगता है इस बात को ध्यान लगीगा रश साहिटानंद को ब्रमानंद शहोदर बनाता है ब्रमानंद मतलब उस परम आनंद के अनुभूति करना वही क्या है रश है आगे बढ़ते हैं जिस प्रकार यहाँ पर परिभाशाएं आपको दी गई रश स्वरूप रशे वह शह कहा गया उसी प्रकार परमोत क्रिष्ट साहिति को यदि रश स्वरूप क्या रशे वह शह कहा जाए तो अतियुक्ति ना होगी मतलब कोई बड़े बात नहीं होगी कुछ ब्यौत्पति को लेकर क्या प्रकार है इसको समझो पहली चीज आती है शरत इती ही रशा यानि जो सरण शील ग्रमण शीलो वहा रश है दूसरी क्या है दूसरी चीज है रशते आश्वादते इती ही रशा अर्थ क्या हुआ आश्वादते जिसका आश्वादन कर सको जिसकी आप क्या कर सको एक तरीके से जिसको आप अगर पियो तो रश की निस्पति हो आनंद की या भूति हो वह रश है ठीक है तो दो परिभासाएं हैं पहली तो आपके सामने है सरत इती ही रशहा यानि सरण सील द्रवण सील जो है वहारश है दूसरी चीज आपके सामने है कि रशते आश्वाद्यते है इती ही रशहा जिसका आश्वादन कर सकें जिसको चक सकें वहारश है ये रश की परिभास आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अगर देखा जाए जैसे मटर पुलाओ पनीर ठीक है साही पनीर कौन कौन सी पनीर बेच को का ये बो पता नहीं जिस प्रगार से लजीज भोजन से जीव और मन को त्रिपती मिलती है ठीक उसी तरह मधुर कापी का रशाद द्वादन ठीक है हि घ्यन केगा आगे बढ़ते हैं जैसे साहिती धरपण के रचैता ने क्या बोला कि रसाकतम वाक्यम काव्यम यानि रस ही काव्गी की आत्मा है इन्हों ने क्या कहा कि रस काव्गी की आत्मा है ठीक, ऐसे सवाल देता है कि निम्न में से काबी की आत्मा किसको कहाते हैं तो वहाँ दे देगा आपके सामने रस, अलंकार, छंद और फिर एक दे देगा लोकोक्तियां या मुहावरे उसमें से आपको चुनना है रस क्योंकि कहा गया है कि रसाक्तम वाक्यम काब्यम यानि रस ही काबी की आत्मा है इस बात को ध्यान लखेगा तो पहली चीज़ अब बात करते हैं काबी प्रकास के रचैता मम्मण भट ये भी सवाल पूसता है ठीक है काबी सास्तर के रचैता कोन है मम्मण भट है इन्होंने कहा कि आलंबन विभावों से उद्बुद्ध, उद्दीप्त, व्यविचारी भावों से परिपुष्ट तथा अनभाव द्वारा बेक्त, हिर्दें का अस्थाई भाव ही रस्दसा को प्राप्त करता यानि रस्द के संपन्न होने में कई क्रियाएं चलती हैं, उन्हीं क्रियाओं में क्या होना चाहिए, आलंबन होना चाहिए, विभावों होना चाहिए, उद्दीप्त होना चाहिए, विवचारी भावों होना चाहिए, संचारी भावों होना चाहिए, तब रस्दस की निस्प जानकी जी आती हैं एकांत है प्राता कालीन वायू पुस्पो की छटा मन में मौह पैदा करती है। एकदम आनन्दित कर रही पसवर चहक रहे हैं वहाँ पर भग्मान स्रीराम सुवे के मंदवायू में प्राता काल में उस वाटिका में भूमने जाते हैं जहाँ पर माता सीता भी उस वाटिका में मौझूद होती हैं भग्मान स्रीराम माता सीता को देखते हैं और उनके अंद तो वो सब कुछ जो ये छटा है ये जब आप पढ़ोगे तो आपको क्या होगा आपके अंदर भी एक रसका संचार होता है आपके हाव हाव अदल जाते हैं तो वहीं चीजे पर हैं यहाँ पर ध्यान दीजेगा जानकी जी जिनको देखकर भगवान स्री राम के अंदर मन में है ऐसी बात उठी वह आलंबन भी भाव हैं जो अस्थान था एकांत था तता प्राता कालिन वाटका का द्रिसी था यह उद्दीपन भी भाव है हमारे अंदर उद्दीप तलाए तता शिता और राम में कटाच्छ हर्स लज्जा रोमांच आदि व्यविचारी भाव हैं ये परिस्थित के अनुसार उत्पन होते रहते छणिक आये छणिक गए ठीक है आपकी प्रेम का ये बात कर रहे है कभी हस रहे कभी रोने की नोबत आ जाती है ये छणिक है कोई ऐसी बात उसने बोल दी आपका मूं डब्बा हो गया वो क्या है चीजे वो चीजे छणिक होती ह पर ऐसी बात बोली तो फिर से फिर वहीं हो गया ठीक तो ये संचारी भाव छणिक होते अस्थाई भाव हमेशा हिर्दय में होते हैं आगे बढ़ते हैं जो सब कुछ मिलकर अस्थाई भाव रति रतिकार्थ होता है प्रेम को उत्पन करते हैं हमारे ये सारी जो हैं उत्द इसमें बहुत बड़ा है भरत मुन ने ही छंदसास्त की रचना की है भरत मुन रस निस्पत्य के लिए नाना भाव का उपगत होना कहा जाता है इन्होंने कहा कि अगर रस की निस्पत्य है तो उसमें नाना भाव आते नाना प्रकार के भाव आते कैसे जिसका आर्थ होता है कि बिभाव, अनभाव और संचारी भाव यहां अस्थाई भाव के समीब आकर अनकूलता ग्रहेड करते हैं अब अलग-अलग आचारी हैं उन्होंने रसकी परिभासा को अलग-अलग ढ़ंग से दी है इसमें जैसे सबसे प्रचलित परिभासा भरत मुनिकी है जिनोंने सरप्रथम रसका उले किया और अपने प्रसिद ग्रंथे नाटि सास्त्र ये पोचता है कि नाटि सास्त्र की रचना किसने की भरत मुनिकी तो दूसरा क्वेशन यहां से बनता है जो कुछ पढ़ाऊंगा जहां से प्रशन बनेंगे वोंची जो पर मैं आपको इंगित करूँगा अगले चीज इसमें की पहली सताब्दी में ये ग्रंथ आपका आयात नाटि सास्त ठीक है इनके अनुसार रसकी जो परिभासा है वो क्या है मतलब बिभाव, अनुभाव, संचारी भाव और वेविशारी भाव के मिलेवन से सयोग से रसकी निस्पत्ती होती है जो इन्होंने अपनी परिभासा नाटि सास्तर में दी है रसके अब बात होते हैं कि अंग क्या है इसके चार अंग माने जाते हैं भया जो कुछ आप पढ़ रहे हैं उपर यहीं इनके चार अंग है चार अंग में से कोई नहीं है तो वहां रस आपका नहीं होगा देखिए कौन-कौन से है पहला अंग जो है वहाँ विभाव होता दूसरा अनुभाव तीसरा वेविचारी भाव चोथा अस्थाई भाव पहले विभाव होगा फिर अनुभाव होगा फिर वेवचारी भाव होगा उसके बाद आपके अंदर एक अस्थाई भाव जगेगा विभाव क्या होते हैं जो वेक्ति पदार था था जो है बाहे विकार या अन्य वेक्ति के हिर्दे में भावों द्रक करता है भाव को उत्पन करता है वो उन काड़ों को भी भाव कहा जाता है इस बात को ध्यान लखिएगा यानि दूसरे सब्द में ये तो परिभासा आपके बहुत ही कठिन हो गई जो वेक्ति वस्त या परिस्तितियां साइभावों को दीपन या जागरित करती है हमने किसी चीज को देखा सामने से क्या है कोई आ रहा है तो हमने देखा भले ही वो हमें नहीं देख रहा लेकिन लड़कों में आदत होती है कहीं से भी मुका मिल जाए ठीक है तो देखते रहते हैं, अब वो चीजे क्या होती है यहां परिस्थिद क्या है सामने से कोई सुन्दर बाला आ रहे है तो दिमाग आपका उसी पल लग जएगा ठीक है, यह उद्दीपन है हमारे मन में कुछ न कुछ तो जगा वो चीजे क्या है, सामने से मैंने बताया किसी का आपके आखों के सामने एक्सिडेंट हो गया मन एकदम द्रवित हो जाएगा बड़ा ही जो है वो लगेगा रात की अवस्ता है साएं साएं हवा निकल लए कहीं अचानक से कोई निकल पड़ा कोई ऐसा काम कर रहे हो और कोई जानने पहचानने वाला रिष्तेदार देख लिया तो मन के अंदर जो भाव उत्पन होते वो क्या हैं वो सभी के सभी परिस्तितियों के अनुसार होते हैं ठीक है यानि यह वो दिप्त करती हैं हमारी चीजों को और यह विभाव की उरहम बढ़रे विश्तोनात ने सहितिदरपन में लिखा तो सहितिदरपन किसकी रचना है विश्तोनात की है तीसरा परशन कि रत्यूदत का हग लोके विभावा काब बिर्नाटियों यानि जो समाज में रत्यादी भावों का उद्वोत करते वो विभाव हो है विभाव किसी से जिससे भाव भाव का उद्पन होना होता वो विभाव हो है अगली चीज विभाव के भी बेद होते ऐसा नहीं है कि किसी चीज को उद्दीपन को आप देख ले तो उद्धीपन में, जिससे की हमारे अंदर कोई चीज उद्पन हो, तो उसमें ऐसा ही हो, इसके दो भेद होते, एक आलंबन होता है, और दूसरा उद्धीपन होता है, ठीक, एक जिसको देखकर आपको कोई चीजे क्या हो, प्रभाव पड़े और हमारे अंदर वैसा विकार उद्पन हो, रस उद्पन हो, ठीक, देखो, आलंबन विभाव की परिभासा होती, जिसका आलंबन या सहारा पाकर अस्थाई भाव जागते हैं, ठीक है, जिसका सहारा पाकर अस्थाई भाव जागते, वहां आलंबन कहलाता है, आलंबन विभाव कहलाता, यानि जिन वस्त इन विशेव को इन वस्तों को देखोगे सुनोगे तो वहाँ पर चीज़े क्या होगी यह आलंबन विभाव होगा आगे बढ़ते हैं आलंबन विभाव में दो पच्छ होते एक आस्रया लंबन दूसरा होता है विशे आलंबन आस्रय मनलम निर्भर करना और विशे किसी आस्रया लंबन कहलाता है और दूसरी चीज़े जिसके प्रतिया जिसके कारण मन में भाव जगे वो क्या है विशे आलंबन कहलाता है तो आस्रया लंबन क्या है कि जिसके मन में भाव जगा किसी चीज को मैंने देखा मेरे मन में भाव आया तो मैं वहाँ पर आस्रया लंब कि राम के मन में सीता के प्रति रतिका भाव जगता तो राम आस्रे और सीता बिसे हो ठीक है आगे बढ़ते हैं इसके बाद उद्दीपन भी भाव क्या होता जिन वस्तों या परिस्तितियों को देख कर अस्थाई भाव उद्दीपन भी भाव कर लाता ठीक है उद्धीपन विभाओ जिन वस्तों या पईस्तितियों को देख कर ऐसा हुआ वो उद्धीपन है उद्धीप तो होना है आगे बढ़ते हैं इसके बाद आपका अनुभाओ क्या होता है इसको समझ ले अनुभाओ में आलंबन और उद्धीपन विभाओं के कारण जो पहली आई उसके बाद आप हसें लगे ठटा मारके तो वो बाहर तो आया जब बाहर आया तो वो अनुभाओ हो गया समझ के यानी जो मनोगत भाओ को वेक्त करने वाले सरीर विकार अनुभाओ कहलाते एक तो परिवासा हम इसकी यह भी दे सकते हैं कि जो मनोगत भाओ होते हैं यानि मन के अंदर जो भाव होते हैं इनको जो भ्यक्त करते हैं वह सरीरिक विकार आपके क्या कहलाते हैं अनुभाव कहलाते हैं ठीक है तो अनुभाव की परिवासा बहुत सिंपल सी हो गए इस आदार सी कि जो भाव का अनुगमन करते हैं यानि जिन से भाव आते और जा यानि भाव का आना जाना ही अनुभाव है आगे बढ़ते हैं इसके बाद और नी जो चीजे हैं अनुभाव के भी चार भेद होते हैं आप से पूछेगा कभी नहीं काइक वाचिक मानसिक आहारी और आपका सात्विक ठीक है पांच भेद होते हैं मुक्रूप से उनी में यहाँ पर अनुभाव में भी आती बस अनुभाव में इनके भेदों में अलग अलग प्रकारी बनी जाते हैं उन्हीं को हम देखते हैं इस पर कभी भी सवाल नहीं पूछेगा आप से आपके लेवल में जो काइक होता है इसमें कटाच कहीं हो रहा हस्त संचालन हो रहा अनुभाव को अनुभाव और आहारी का होता है बनावटी बेसलचना के आहारी को अनुभाव समझ गए यह हैं सात्विक क्या होता सरीर के स्वभाविक अंगविकार वो शात्विक अनुभाव करते हैं तो यह अनुभाव की परिभासा अनुभाव के विभेद हो गए आग चौथा प्रश्न आपका यहां से बनता है कि संचारी भावों की संख्या या वेविचारी भावों की संख्या कितनी होती है। मन में संचरन करने वाले याने जाने वाले भावों को संचारी या वेविचारी भावों काता है। सित में समय समय पर क्या होता है प्रस्फुटित होता रहता है और हमें उसी अनुरूप क्या मिलते हैं भाव मिलते हैं देखे संचारी या अभिचारी भाव अस्थाई भाव के सहायक हैं जो अनुकूल परिस्थितियों में घटते बढ़ते रहते हैं आचारी भरत ने इन तीसरी आस्रे की अपनी प्रकृति या अनिवेक्तियों की उत्तेजना के कारण है और चोथा जो है इस्त्री और पुरुस के अपने स्वभाव के भेद के कारण है ठीक ये चार ऐसी चीज हैं जिन पर संचारी भाव या वेविचारी भाव निर्भर करते हैं इन सारी चीजों और आलसी ये कैसे इस्त्रियों के अंदर बताए जाते हैं या पुरुसों के जो नीज पुरुस हैं उनके अंदर आईससे भेद होंगे अब ये सारी चीजे आजकल नहीं है ये जबकी रचना थी तब में और आज के समाज में बहुत अंदर है गर्म आत्वगत संचारी है ठीक है अमर्स परगत संचारी है आवेग यत्रास काला नुसार संचारी है भरत के अनुसारों और अन्याचारों के मत से भी पानी में उठन और आप ही आप बिलीन होने वाले बुद्ध बुद्धों जैसे ये संचारी या वेविचारी भाओ क्या होंगे अस्थाई भेदों के अंदर अलग अलग भी हो सकते हैं ठीक है अस्थाई भाओ के अंदर संचारी भाओ अलग अलग होते हैं वेविचारी भाओ अलग अलग हो इनकी संख्या तैतिस है, हर्ष, विसाद, त्रास, त्रास में भय और व्यगरता दोनों लेते हैं, लज्जा, ठीक, ग्लानी, चिंता, संका, अश्वय, मनलब दूसरों के उतकर्ष के प्रदि आश सही सोटता, इंटॉलेंस, ठीक है, जो बोलते हैं, अमर्स, अमर्स का अर्थ होता है, बिरोधी के अफकार करने की आच्छमता से उत्पन दू, उसको अमर्स बोलते हैं, दो कहीं तरीके के होते हैं, लेकिन अमर्स जो होता है, इगर आपका कोई बिरोधी और उसने आपका आपमान कर दिया, तो उससे जो आपके अंदर भाव उत्पन होगा, ग्लानी उसके बाब मती, विबोद, वितरग, श्रम, आलश, निद्रा, शौप्न, इस्मिती, मद, उनमाद, अवित्ता और अपस्मार, जिसकों मूर्शा, ब्यादी और मरण, ये इतने तरीके संचारी भाव हमारे मन में आते, और रसके भेद कितने, रसतों केवल आपके नौ प्रका इनकी संख्या 11 बन जाती, वास्तों में भरत मुन के इंसार, रसकी संख्या, नौरस मानी जाती, जिसमें इन सभी का योगदान होता, तो संचारी भाव 33 प्रकार के हैं, अब संचारी भाव से, विभाव से, अनुभाव से संयोग होता, तो इनके मिलने से अस्थाई भाव रसों की निस्पति होती, यहां पर अब देखें, अस्थाई भाव क्या है, रस के मूलभूत कारण को अस्थाई भाव कहते हैं, जो रस है, उसका मूलभूत कारण क्या है, उसको हम अस्थाई भाव कहते हैं, पंडित जगनात ने रस गंगा धर, पंडित जगनात की कृती है क दूसरी चीज इनोंने क्या बताया इनोंने जो परिभासा दी है किसने पंडित राज जगज नाजी ने इनोंने कहा कि जिस भाओं का सरूप सजाती है यों बिजाती है भाओं से त्रिस्कृत ना हो सके और जब तक रसका अश्वाद हो तब तक वर्तमान में जो रहे वहाँ साई भाओ है मतलब सब कुछ हमने देखी सारी परिस्थितिया देखी और मन में हमारे एक अस्थाई रूल से जब कुछ जग गया तो वो चीजे जो बना रहे वर्तमान तक संचारी भाओ तो ऐसे आया ऐसे गया छणिक बात है लेकिन अस्थाई भाओ जब आपके अंदर जग जाएंगे ठीक है तो वो कुछ देर तक आपके अंदर जो है बिद्दमान रहते है मन का विकार भाओ है भाओ भाओ उनचास होते है अस्थाई भाओ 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 भाँ बढाती मुन के अंदर कौन गोन से है इसमें नेखे ये रति हुआ यानि प्रेम, हरास, सो, क्रोध, उत्साह, भे, जुगुपसा यानि घ्निडा, विश्मय या आशरी, सम्य या निर्वेद, बैरागी जिसको बोलते, वादसलि, भगवत भी सयक, इनके अनुसार यह ग्यारा प्रगार के अस्थाई भाओ बनते हैं किसी इदेक्ति क भारत के बाद में, सम्य या निर्वेद, या सांत को भी नवम अस्थाई भाओ माना, और बाद के आचार्यों ने भक्ति और बातसलि को भी अस्थाई भाओ माना, तो इस तरीके से नौ के बाद यह ग्यारा पहुंच जाते हैं, जिन चीजों को आपको जानना होता है, अब बात के लिक्सस आपके थोड़े से अच्छे मिलेंगे, बढ़िया मिलेंगे, क्योंकि बहुत कुछ बताना होता है, हाला कि इसके बाद जो चीजे होंगी, वो और ज्यादा बेहतर होंगी, ठीक है, मेरे लिक्षर को आप लगातार देखते रहिए, हिंदी इससे बाहर नही आपके जो सही होगी हैं, उन सारे लोगों को भी आप परिक्षा प्लस परिवार में सामिल करते रहिए, सभी को बताते रहिए, टीम का जो प्रोग्राम है, बाकी एक बात कि आप निशिनता रहिए, कि आप बहुत सही टीम के साथ जुड़े हैं, तो हम पूरी मानदारी से म जहनत आपके लिए करते हैं, हमें कभी भी ये संका नहीं होती, कि ये वीडियो लेक्षन हम आपको फ्री के तोर पर दे रहे हैं, या कुछ हम जैसा पेड में पढ़ाते हैं, वैसे ही हमारा भाव आपके साथ यहां पर भी है, ऐसे ही निरंतर हम लगातार आपको क्लासे ठीक है, जिसमें आपको हर एक बिसे को बहुत बिधवत धंग से पढ़ाया जाएगा, कि उससे बाहर चीजे ना हो, नोट्स मिलेंगे, क्विजेज मिलेंगे, हर एक चीजे रहेंगी, तो फिर मिलते हैं, नेक्ट क्लास के साथ तब तक के लिए धन्यवाद